दीपावली के पश्चात मंडियों में सोयाबीन के मुहूर्त के सौदे होते हैं। इस वर्ष मध्य प्रदेश की प्रमुख कृषि उपज मंडियों में मुहूर्त के सौदे 4 नवंबर सोमवार को होंगे। इन मुहूर्त के सौदे पर सबकी निगाहें हैं। पिछले वर्ष प्रदेश की प्रमुख कृषि उपज मंडी उज्जैन में सोयाबीन मुहूर्त में आठ हजार पाँच सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल बिकी थी। इधर दूसरी ओर गुरुवार को दीपावली की लक्ष्मी पूजा के बाद व्यापारिक सौदे होना शुरू हो गए हैं। सोयाबीन के कारोबारी के मुताबिक व्यापारिक सौदों में सोयाबीन के शुरुआती भाव चार हजार सात सौ रुपये प्रति क्विंटल खोले गए हैं। गत वर्ष दीपावली पर लक्ष्मी पूजा के बाद पाँच हजार एक सौ और पाँच हजार दो सौ के भाव से व्यापार हुआ था। उस दौरान तेजी चल रही थी। पिछले वर्ष सोयाबीन के औसत दाम पाँच हजार पाँच सौ तक हो गए थे। पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष सबसे बड़ा बदलाव यह हुआ है कि इस वर्ष सोयाबीन की समर्थन मूल्य पर खरीदी हो रही है। यही कारण है कि सोयाबीन के भाव को लेकर किसान आसान्वित है। इस वर्ष किसानों के साथ साथ व्यापारियों के निगाहें भी मुहूर्त के सौदों पर टिकी हुई है। दरअसल दीपावली की लक्ष्मी पूजा के बाद व्यापारिक सौदे शुरू हो गए हैं। सोयाबीन प्लांट की ओर से सोयाबीन की खरीदी भाव ऑफर किए गए हैं। यह व्यापार दलाल के माध्यम से होता है। उपज की डिलीवरी एक हफ्ते बाद दी जाती है। दीपावली पूर्व चिमनगंज में मंडी उज्जैन में सोयाबीन सीजन के सबसे महंगे भाव पाँच हजार दो सौ अस्सी के रहे थे। इधर अनाज तिलहन व्यवसायी संघ ने 4 नवंबर को मुहूर्त के सौदों की घोषणा की है। शुभ मुहूर्त सोमवार को नौ दशमलव एक पाँच मिनट सुबह का तय किया गया। इसके साथ ही नीलाम स्थल पर किसानों की उपज की पहले मुहूर्त की नीलामी बोली अतिथि या वरिष्ठ व्यापारियों द्वारा लगाई जाएगी। लॉटरी सिस्टम से किसान की उपज की पर्ची खोलकर भाग्यशाली किसान की उपज का विक्रय होता है। सोयाबीन के मुहूर्त के भाव का अधिक महत्व होने से पहले व्यापार को शुभ मानकर बोली भाव से डबल भाव की भी हो जाती है। गत वर्ष आठ हजार पाँच सौ इक्यावन रुपये का सोयाबीन का मुहूर्त सौदा हुआ था। इंदौर में इस बार भले ही दिवाली को लेकर व्यापारियों के अलग अलग मत रहे हो, लेकिन अधिकांश बाजारों में व्यापारिक मुहूर्त 4 नवंबर को ही होंगे। इनमें छावनी अनाज मंडी, लक्ष्मीबाई नगर अनाज मंडी, सियागंज आदि प्रमुख है। दीपावली मुहूर्त सौदों के पहले पिछले सप्ताह सोमवार को मंडी में सीजन के सबसे ऊंचे दाम पाँच हजार दो सौ अस्सी के रहे। यह सरकार की सपोर्ट price से तीन सौ अट्ठासी रुपये प्रति क्विंटल भाव अधिक है। देखा जाए तो इस भाव पर एक लॉट ही बिका, लेकिन भाव बढ़त वाले बने रहे। चार आठ शून्य शून्य चार नौ शून्य शून्य और पाँच हजार रुपये तक भी भाव नीलामी के बोलेगा। इधर प्लांट के व्यापार में खरीदी ऑफर पचास रुपये की तेजी रही थी। नीमच लाइन के चार हजार आठ सौ रुपये, इंदौर लाइन के चार हजार सात सौ के रहे। इस साल सोयाबीन के भाव की तेजी को लेकर खूब खींचतान चल रही है, जबकि व्यापारिक सौदे इस साल सामान्य भाव के होने की चर्चा अधिक है। किसानों की सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये क्विंटल की चाहत है।
कृषि व्यापार में इस समय सोयाबीन के आगामी भाव को लेकर अलग अलग सिंडिकेट आकलन कर तेजी वाले भाव के लिए तैयार हो रही है। सरकारी समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये का मंडी में दीपावली अवकाश के पूर्व टॉप क्वालिटी का माल पाँच हजार दो सौ अस्सी के भाव से नीलामी में बिक गए। सोयाबीन का कारोबार करने वाले जानकारों के अनुसार सोयाबीन के भाव में अब बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा, क्योंकि सोयाबीन की समर्थन मूल्य पर खरीदी बढ़ाने एवं प्लांट संचालक को की खरीदी के साथ साथ स्टॉक वालों की खरीदी होगी तो सोयाबीन के भाव में बढ़त देखने को मिल सकती है। हालांकि विशेषज्ञ यह भी बताते हैं कि सोयाबीन के भाव का छह हजार रुपये प्रति क्विंटल का सफर आसान नहीं है। सोयाबीन में दो सौ रुपये का उछाल आया। सोयाबीन के भाव में दीपावली के पहले दो सौ रुपये प्रति क्विंटल का उछाल आ गए। समर्थन दाम चार हजार आठ सौ बानवे से पार होकर मंडी नीलाम में एक आइटम पाँच हजार रुपये बिक गए। इसकी प्रमुख वजह सरकार द्वारा 25 अक्टूबर से सोयाबीन की खरीदी शुरू करने को बताया जा रहा। सरकार सरकार द्वारा सोयाबीन की खरीदी बड़े पैमाने पर शुरू करने के पहले ही सोयाबीन के भाव में तेजी आना शुरू हो गई। सोयाबीन की सरकारी स्तर पर बड़ी खरीदी 4 अक्टूबर से शुरू होगी। Bureau report, Market Times TV.